हेलो एवरीवन, आज हम लोग एमएससी Chemistry में nucleophilic substitution at vinylic carbon के बारे में डिस्कस करेंगे। इससे पहले हमने Nucleophilic Substitution एलाइलिक कार्बन पर कैसे होती है और किस मैकेनिज्म के थ्रू होती है वो ऑलरेडी डिस्कस किया है। ठीक है, तो देखो, तो Nucleophilic Substitution Vinylic Carbon, सबसे पहले हमको ये पता होना चाहिए कि जो Vinylic Carbon, वो Vinylic Carbon होते क्या हैं। तो आप देख सकते हो कि यहाँ पर जो ये डबल बॉन्डेड कार्बन है ना, ये एल्कीन के डबल बॉन्डेड जो कार्बन होते हैं उनको क्या बोलते हैं हम लोग, Vinylic Carbon बोलते हैं। ठीक है, Vinylic Carbon डबल बॉन्डेड, तो ये कार्बन को भी बोलेंगे हम लोग Vinylic Carbon, और ये कार्बन को भी क्या बोलेंगे हम लोग, Vinylic Carbon. तो याद रखो एल्कीन के डबल बॉन्डेड वाले जो एस पी टू कार्बन होते हैं उनको क्या बोलते हैं हम लोग, Vinylic Carbon. इन्हीं कार्बन पर न्यूक्लियोफाइल के द्वारा जो सब्स्टिट्यूशन होता है उसको क्या बोलते हैं हम लोग, Nucleophilic Substitution reaction at vinylic carbon. ठीक है, पर एक चीज़ मैं आपको बता दूँ कि जो Nucleophilic Substitution होती है Vinylic Carbon पर वो बहुत डिफिकल्ट होती है। अब डिफिकल्ट क्यों होती है थोड़ी देर बाद डिस्कस करेंगे। अंडर नॉर्मल कंडीशन नहीं हो सकती है, and it is extremely slow compare to the substitution at saturated carbon. अगर इसकी बगल, इसके अगल बगल में या यही कार्बन अगर सैचुरेटेड होता, सैचुरेटेड मतलब सबके सब सिंगल बॉन्ड बनाया होता है ये कार्बन, तो वहाँ पर Nucleophilic Substitution ईजिली हो जाता है। पर ये कैसा है, अनसैचुरेटेड, अनसैचुरेटेड कार्बन। तो इन कार्बन पर मतलब Vinylic Carbon पर Nucleophilic Substitution बहुत ही डिफिकल्ट होती है। ठीक है, तो डिफिकल्ट होती क्यों है फिर आखिरकार, ये देख ले हम लोग, ये देख लेते हैं पहले। तो देखो, तो होता क्या है, जैसे हमारे पास ये है कि हमारे पास एक कंपाउंड है, ठीक है, one comma one dichloro ethene है, एथिलीन भी आइथिन भी बोल सकते हो। तो ये इनकी बात कर रहे हैं हम लोग। ठीक है, तो यहाँ पर देखो आखिरकार ये न्यूक्लियोफाइल अगर आएगा तो Nucleophilic Substitution कह रहा है इन कार्बन पर क्यों इजीली नहीं होती है। ठीक है, उसको देखना है हमको। तो H C H double bond C और यहाँ पर क्या आएगा एन यू और यहाँ पर क्या आएगा सी एल आ जाएगा। ठीक है, तो ये पर होती ही है कह रहा है, अगर होगी भी तो बहुत स्लो होगी। जो Nucleophilic Substitution allylic carbon sorry vinylic carbon पर क्यों नहीं होती है, उसके रीजन क्या है। देखो नंबर वन रीजन क्या है कि अगर देखो Nucleophilic Substitution क्या है, एस एन वन या तो एस एन वन होगी या तो एस एन टू होगी। ठीक है, अगर हम एक्स एन वन की बात करें तो एस एन वन रिएक्शन में अगर आपने पढ़ा एस एन वन रिएक्शन, तो पहला स्टेप क्या होता है, आयोनाइजेशन होता है। क्या होता है, आयोनाइजेशन होता है। और उस स्टेप में क्या बनता है, फॉर्मेशन ऑफ कार्बोकैटायन। पहला first step is the formation of carbocation. ठीक है, अब यहाँ पर से जो कार्बोकैटायन बनता है, देखो इस टाइप से बनेगा, आयोनाइज होगा तो कार्बोकैटायन बनेगा, तो यहाँ पर पॉजिटिव चार्ज आएगा। ये जो कार्बोकैटायन होता है ये हाईली अनस्टेबल होता है। क्या होता है, हाईली अनस्टेबल होता है।
इसलिए जो Nucleophilic Substitution है Vinylic Carbon पर नहीं होती है, क्योंकि अगर एस एन वन के थ्रू रिएक्शन हुई तो जो कार्बोकैटायन बनेगा वो हाईली अनस्टेबल होता है, ठीक है। और दूसरा रीजन क्या है, दूसरा रीजन ये है कि अगर सपोज करो एस एन वन के थ्रू तो रिएक्शन नहीं हो रही है, एस एन टू के थ्रू हो रही है, तो एस एन टू में क्या होता है, बैक साइड अटैक होता है। न्यूक्लियोफाइल क्या से अटैक करता है, बैक साइड अटैक करता है। पर यहाँ पर क्या है, देखो यहाँ पर ये जो एल्कीन का पाई इलेक्ट्रॉन डेंसिटी है ना, ये पाई बॉन्ड मतलब पाई इलेक्ट्रॉन डेंसिटी, वो इसके इलेक्ट्रॉन के साथ रिपल्सन करती है। क्या करती है, रिपल्सन करती है। तो दो चीज़ है, एक तो कार्बोकैटायन जो बनता है एस एन वन के थ्रू वो अनस्टेबल होता है, हाईली अनस्टेबल होता है, इसलिए रिएक्शन होती नहीं है Vinylic Carbon पर, ठीक है, अंडर मतलब बहुत ही रेयर या डिफिकल्ट कंडीशन में हो सकती है। और अगर nucleophile, nucleophilic substitution S N two के थ्रू होगी तो बैक साइड से अटैक करेगा, पर बैक साइड से क्या होगा, इसके इलेक्ट्रॉन और इसके इलेक्ट्रॉन के बीच में रिपल्सन होता है, तो बैक साइड से अटैक भी नहीं होता है, इसलिए कहते हैं कि Nucleophilic Substitution Vinylic Carbon पर नहीं होती है, ठीक है। पर कुछ एग्जाम्पल्स ऐसे हैं जहाँ पर Nucleophilic Substitution Vinylic Carbon पर हो जाती है, और वो किन मैकेनिज्म के थ्रू होती है, एडिशन एलिमिनेशन मैकेनिज्म के थ्रू, टेट्राहेड्रल मैकेनिज्म है उसके थ्रू भी हो सकती है, एलिमिनेशन एडिशन मैकेनिज्म के थ्रू भी, और एस एन वन मैकेनिज्म के थ्रू भी कहीं पर हो जाती है। तो हम लोग एक एग्जांपल देखिए, इसको डिस्कस करेंगे और इसकी मैकेनिज्म के बारे में हम लोग देखेंगे। तो reaction between one comma one dichloroethylene, ये one comma one dichloroethylene है, इसकी रिएक्शन हमने कराई थायोफिनॉल के साथ। थायोफिनॉल क्या है, ये ए आर मतलब बेंजीन है, बेंजीन के साथ एस एच जुड़ा है, ठीक है, इसको बोलते हैं थायोफिनॉल। तो देखो फिनॉल क्या होता है, ये है हमारा फिनॉल, ठीक है। अगर मैं इसकी जगह में ऑक्सीजन की जगह में अगर मैं एस एच लगा दूँ ना, एस एच, तो इसको बोलते हैं हम लोग थायोफिनॉल। क्या बोलते हैं, थायोफिनॉल। और यही क्या है, ए आर एस एच, इसको बोलते हैं ए आर एस एच, ठीक है। तो इसकी रिएक्शन इसके करनी है, पर किसके साथ करनी है याद रखना, एथॉक्साइड आयन के साथ। एथॉक्साइड आयन बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, एथॉक्साइड आयन के बिना रिएक्शन नहीं होती है, ठीक है। तो देखो, तो सबसे पहले यहाँ पर सिर्फ सिंपली शॉर्ट में समझा रखा है। यहाँ पर पहला स्टेप होता है एडिशन, चार स्टेप होगी एडिशन, दो स्टेप एडिशन के होंगे, कौन कौन से, फर्स्ट स्टेप और फोर्थ स्टेप एडिशन के होंगे। फर्स्ट स्टेप और फोर्थ स्टेप कौन से होंगे एडिशन के, ठीक है। और सेकंड स्टेप और जो थर्ड स्टेप होंगे वो होंगे हमारे, वो किसके होंगे, वो होंगे ई टू मतलब एलिमिनेशन के होंगे। यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ पहले इसको, ये है पूरी रिएक्शन, ठीक है। पहला स्टेप एडिशन, दूसरा एलिमिनेशन, तीसरा एलिमिनेशन, चौथा एडिशन। तब इसको क्या बोला, एडिशन एलिमिनेशन के थ्रू रिएक्शन हो रही है, ठीक है। तो ये देखो तब तभी आपको समझ में आएगा जब हम लोग इसका, जब इसकी हम लोग मैकेनिज्म देखेंगे, ठीक है। तो देखो मैकेनिज्म में पहला स्टेप होता है वो होता है एडिशन। एडिशन से पहले क्या होगा, हमारा जो थायोफिनॉल है, ये थायोफिनॉल, इसका आयोनाइजेशन हो जाएगा। क्या हो जाएगा, आयोनाइजेशन हो जाएगा। तो आयोनाइजेशन होगा तो ए आर एस एस पर नेगेटिव आएगा, एच प्लस एच पर प्लस आएगा, ठीक है। ये बनेगा थायोफिनॉक्सी आयन, और यही न्यूक्लियोफाइल होता है, इतना याद रखना, यही न्यूक्लियोफाइल की तरह बिहेव करेगा।
दूसरे स्टेप में क्या होगा, हम लोग one comma one dichloro ethylene लेंगे, ये लिखा है, लिया है, ठीक है। अब देखो, अब हमको इसको बॉन्ड ब्रेकिंग यहाँ को कर, यहाँ को ही करेंगे। देखो इधर को क्यों करेंगे, अगर बॉन्ड ब्रेकिंग यहाँ को करेंगे तो यहाँ पर नेगेटिव आएगा, ठीक है। अगर बॉन्ड ब्रेकिंग यहाँ को करेंगे तो यहाँ पर नेगेटिव आएगा। ये जो नेगेटिव चार्ज होगा इस कार्बन पर वो हाईली स्टेबल होगा, क्योंकि इसके बगल में क्या है, इलेक्ट्रोनेगेटिव, इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट है। इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट के बगल में अगर नज़दीक में नेगेटिव चार्ज हो तो वो स्टेबल होता है। तो बॉन्ड ब्रेक कहाँ किया हमने, यहाँ को किया। जैसे यहाँ को ब्रेक, ब्रेक किया तो बॉन्ड आप इमेजिन करो यहाँ पर क्या आएगा, नेगेटिव आएगा, और यहाँ पर क्या आएगा, पॉजिटिव। पॉजिटिव में क्या जुड़ जाएगा, यहाँ से ये नेगेटिव जुड़ जाएगा, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, ए आर एस ए आर जुड़ जाएगा, ठीक है। यहाँ पर नेगेटिव आएगा, बॉन्ड ब्रेक यहाँ को होता है, नेगेटिव पर क्या जुड़ेगा, पॉजिटिव जुड़ जाएगा, ठीक है। पहला स्टेप। दूसरा स्टेप होगा एलिमिनेशन। मैंने बोला था कि एथॉक्साइड आयन की प्रेजेंस में रिएक्शन होगी, एथॉक्साइड आयन बेस की तरह बिहेव करेगा। अब देखो एथॉक्साइड आयन क्या करेगा, बैक साइड से अटैक कर रहा है, देखो इधर से देखो। अब यहाँ पर से क्या होगा, जहाँ ये हाइड्रोजन है, ये क्या होते हैं, एसिडिक हाइड्रोजन होते हैं, एसिडिक हाइड्रोजन होते हैं। तो ये एथॉक्साइड इस हाइड्रोजन आयन को अब्स्ट्रैक्ट कर लेगा और यहाँ ये बॉन्ड यहाँ को ब्रेक हो जाएगा। तो यहाँ पर क्या बनेगा, डबल बॉन्ड, और यहाँ से सी एल भी लीव कर गया, तो यहाँ पर एच सी एल बाहर हो गया। एक बार देखा जाए तो एच सी एल बाहर हो गया, ठीक है। यहाँ पर क्या बन गया, डबल बॉन्ड। थर्ड स्टेप क्या होता है, फिर से थर्ड स्टेप फिर से एलिमिनेशन, एलिमिनेशन स्टेप होता है। तो थर्ड स्टेप में क्या होगा, जो प्रोटॉन बचा था अभी सेकंड स्टेप का, ये वाला प्रोटॉन, इसको भी अब्स्ट्रैक्ट कर लेगा एथॉक्साइड आयन, ऐसे ही करेगा जैसे पहले पे किया था, ये कर दिया, ठीक है। तो फिर क्या बनेगा, देखो यहाँ पर ट्रिपल बॉन्ड बन जाएगा, A R S single bond carbon triple bond C H. और जो लास्ट स्टेप होगा वो फिर से एडिशन होगा। एडिशन में क्या होगा, फिर से हम लोग क्या लेंगे, थायोफिनॉल को लेंगे, फिर से हम लोग क्या लेंगे, एडिशन स्टेप में थायोफिनॉल को लेंगे, उसको आयोनाइज करेंगे। आयोनाइज करने के बाद क्या बनेगा, वो ए आर एस पर नेगेटिव, एस पर पॉजिटिव, ठीक है। फिर से देखो ये जो हमारे पास जो थर्ड स्टेप में बना है, ये बॉन्ड यहाँ को तोड़ना पड़ा हमको, क्योंकि यहाँ को तोड़ेंगे तो यहाँ पर नेगेटिव चार्ज आएगा, यहाँ को तोड़ेंगे तो यहाँ पर नेगेटिव, ये नेगेटिव चार्ज क्या होगा, हाईली स्टेबल होगा, तो ये तोड़ दिया हमने इसे, ठीक है। नेगेटिव और यहाँ पर क्या आएगा, पॉजिटिव, इस पॉजिटिव पर क्या जोड़ेंगे, इस नेगेटिव को जोड़ेंगे, ठीक है, और इस नेगेटिव पर इस पॉजिटिव को जोड़ेंगे, जिससे प्रोडक्ट मिल जाता है, देख सकते हो, ठीक है। तो ये है nucleophilic substitution at vinylic carbon.